अगर गर्मा गर्म आलू पालक अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो एक की जगह आप चार रोटी खाना पसंद करेंगे। इतनी स्वादिष्ट बनती है ये और आपको बहुत पसंद आएगी। ये फटाफट से बन जाएगी और ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही है देखने में, खाने में बहुत ही टेस्टी है।
नमस्कार दोस्तों, मैं सुषमा आपका Sushma ki Rasoi में स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ मैंने लिया है आधा किलो यहाँ पे पालक लिया है, जिसकी मैंने डंडी तोड़ दी है और अच्छे से साफ़ कर लिया है धो के। तो यहाँ मैं इसको एकदम बारीक बारीक काट लूँगी। तो फटाफट से इसको चॉप कर लेते हैं। आप बाज़ार से कटवा के भी ला सकते हैं। तो यहाँ मैंने देखिए इसको बारीक बारीक चॉप कर लिया है और सारे यहाँ पे काट के तैयार कर लिए हैं। अब यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल लिया है कढ़ाई में। तेल को थोड़ा सा गर्म हो जाने देंगे। तो यहाँ मैंने लिया है एक इंच अदरक लिया है, एक बड़ा चम्मच यहाँ पे मैंने लहसुन लिया है, दो हरी मिर्च और एक मैंने यहाँ प्याज लिया है। सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे बारीक काट के ली हैं। और इसी के साथ यहाँ पे एक छोटा चम्मच डाल रही हूँ मैं जीरा। जीरा को यहाँ पे थोड़ा सा क्रैकल होने देंगे। इसी के साथ एक पिंच डाल रही हूँ यहाँ पे हींग। और अब मैं यहाँ पे बारीक कटा हुआ प्याज डाल दूँगी। हल्का सा इसको भून लेंगे, फ्लेम को मीडियम पे रखेंगे। अब यहाँ पे मैंने तीन कच्चे आलू लिए हैं जिसको मैंने बड़े-बड़े टुकड़ों में काटा है। तो बस इसको भी यहाँ पे भूनना है। तो आलू को हमें यहाँ पे अच्छे से पका लेना है। तो आलू को मैंने यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लिया। अब ढक के पकाएंगे ताकि इसमें एक अच्छा सा कलर भी आ जाए और ये पक भी जाए। तो बस यहाँ पे मैंने इसको देखिए एक बार अच्छे से मिक्स कर लिया। अभी इसमें थोड़ी सी कसर है तो आलू को हमें लगभग नाइन्टी परसेंट तक पका लेना है। तो यहाँ देखिए आलू में देखिए कितना अच्छा कलर भी आ गया है और ये बस थोड़ा सा रह गया है, बाकी ये अच्छे से पक चुका है। अब इसी के साथ इसमें मैं डाल दूँगी लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। तो इन तीनों चीज़ों को भी यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ देखिए मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। आपको यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा भून लेना है। अब इसी के साथ जो हमने पालक बारीक काट के रखी है वो मैं डाल देती हूँ इसमें सारा। और पालक देखिए अभी ज़्यादा लग रही है, लेकिन ये जैसे ही इसको मैं ढकूँगी तो ये एकदम कम हो जाएगी। तो पालक यहाँ डाल दिया है। अब दो मीडियम साइज़ के लाल लाल टमाटर लिए मैंने यहाँ पे, जिनको मैंने बारीक काटा हुआ है। अब यहाँ पे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इसी के साथ हाफ टी स्पून यहाँ पे डालूंगी मैं लाल मिर्ची का पाउडर। मिर्ची आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच डाल रही हूँ धनिया पाउडर।
वन फोर टीस्पून यहाँ पे डाल रही हूँ गरम मसाला पाउडर। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। तो यहाँ पे सारे जो मसाले हैं मैं डाल चुकी हूँ। बस घर में जो मसाले हैं वही डालने हैं, कोई अलग से मसाले हमें यहाँ पे यूज़ नहीं करने हैं। बस थोड़ी सी बनाने की टिप्स और ट्रिक्स होती है जिससे आपकी सब्ज़ी जो है बहुत बढ़िया बनेगी। यहाँ अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब जब तक पालक जो है इसमें से पूरा मॉइस्चर ना बाहर आ जाए तब तक इसको देखिए यहाँ मैंने पका लिया और पालक का पूरा मॉइस्चर बाहर आ चुका है। ये देखिए एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और पालक देखिए बिल्कुल कम हो गया है। तो इसको हमें जब तक पकाना है तब तक इसमें से पानी ना सूख जाए अच्छे तरीके से। तो देखिए आलू भी यहाँ पे लगभग पक ही चुके हैं, बस थोड़ी सी कसर और रह गई है। तो बस इसको हम अब बिना ढक्कन लगाए इसको अच्छे से पका लेंगे। पानी देखिए यहाँ पे सूख चुका है और यहाँ पे aloo palak भी बनके तैयार है। यकीन मानिए बहुत टेस्टी aloo palak बनके तैयार होते हैं। अब हाफ टी स्पून यहाँ पे चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ मैं। आप इसकी जगह कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं, तो जो भी आपके पास अवेलेबल है वो आप डाल सकते हैं। तो यहाँ मैंने देखिए चिली फ्लेक्स डाल दिया है। अब इसको अच्छे से पका लेंगे जब तक इसमें से पूरा पानी सूख ना जाए। तो बस, और ये देखिए साइड से इसमें ऑयल ना आ जाए तो ये तैयार है बनके। और आप देख सकते हैं साइड में ऑयल नज़र आ रहा है, ये देखिए। तो बस aloo palak बनके तैयार है। चलिए सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए कितने बढ़िया ये देखने में लग रहे हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी हैं। और सर्दियों के मौसम में इसे आप गर्मा गर्म परोसें रोटी के साथ या दाल चावल के साथ, बहुत बढ़िया लगता है दोनों चीज़ों के साथ। तो अगर रेसिपी आपको पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में मेरे को आप ज़रूर लिख के बताइएगा और आप किस तरीके से बनाना पसंद करते हैं ये भी आप मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you.